प्रधान मंतरी जगदीब धनकर ने एक कारेक्रम में प्रधान मंतरी मोधी को युग पुरुष बताया है और उनकी तूलना मातमा गांधी से कर दिया उन्होंने अपने देश के लिए किये गए विकास कार्यों का संदर्व देते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की तारीफ में कई बाते कहीं हाला कि उपराश्चिपती जगदीब धंकर के इस बयान के बाद दिपक्षी दलों ने उनकी आलोशनक करना शुरू कर दी है उपराश्चिपती जगदीब धंकर ने जैन गुरू और दार्शनिक श्रीमद राज चुंदर जी को समर्पिते कारेकरम को संबोधित किया और हाँ उन्होंने कहा मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा पिश्री शतापदी के महापरुष मात्मा गांदी थे इस शतापदी के युगपुरुष नरेंदर मोधी हैं मात्मा गांदी ने सत्य और अहींसा से हम अंग्रेजों की गुलामी किसे चुटकार अदिलाया जोकतंत्र के मंदिर जो बाद उप्राशपती जगदीव धनकर ने बीते दिन मुंबई में श्रीमद रामचंदर जी की जयनती समारों को संबोधित किया यहां उन्होंने कहा कि देश में बदलाव, सिक्षा, समानता, अच्छे व्यवार से आता है विवात, समवात, चर्चा और विचार, विमर्ष से सम्रद होने चाहिए वहां व्यवधान और अशान्ती फैली है श्रीमद रामचंदर जी की जयनती पर उप्राश्पती जगदीव धनकर ने कहा कि आज भारत प्रतिभाव से भरा हुआ है इसकी आबादी 144 करोड है अगर आज राजचंदर जी जीविद होते तो 21 सितंबर को लोकसभा और विधानसभा में महिलाओ को एक तियाई आरक्षन देने का बिलपास करने के लिए मेरी तारीफ करते अगर आज महात्मा घांदी जीवित होते तो सुच्छता भ्यान को आगे बढ़ाने के लिए PM मोदी की तारीफ कर दे हाला कि उपरास्पती के इस बयान पर कॉंग्रेस सांसर मरिकम टैगोर ने पलटवार किया है उन्होंने सोशल मीडिया प्लैट्पॉम एक्स पर लिखा चाप लूसी की एक सीमा होती है उन्होंने सब ही हदे पार कर दी है अगर आप प्रिधार मंत्री मोदी के तूलना महात्मा घांदी से करते हैं तो यह शर्मनाक है मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा पिछली सताब्दी के महापुरुष महात्मा घांदी थे इस सताब्दी के युगपुरुष नरेंदर मोदी हैं महात्मा घांदी जिने सत्याग्रह रहिंसा से हमें अंगरेजों की गुलामी से छुटकारा जिलाया बारत के ये सश्वी प्रधान मंत्री श्री अंदरेंदर मोदी जी ने डेश को उस रास्ते पर डाल दिया जिस पर हम सदेव देखना चाहते थे इन दोनु महानु भाव में फादर अव द नेशन महात्मा घांदी और प्रमिस अंदरेंदर मोदी one thing is common they have reflected with respect to Srimad Raj Chandraji केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नजर